श्री राधे राधे। भक्तों, प्रभु की इच्छा सर्वोपरि होती है। कोई कितना ही बड़ा भक्त हो कि या कितना ही बड़ा ज्ञानी हो, भगवान की इच्छा के अंतर्गत ही उसको जीवन व्यतीत करना पड़ता है। मनुष्य की बातें पूरी पूरी लागू नहीं हो सकती जब तक प्रभु की इच्छा न हो। इसलिए भगवान का हो करके, भगवान की इच्छा जान करके, नहीं जानते हैं तो मान करके जीवन को शांतिपूर्वक जीना चाहिए। आप श्री udiya baba का चरित्र श्रवण कर रहे थे, दीक्षा की बात मैंने सुनाई थी कल। जिस परिवार में जन्म हुआ था, राजगुरु परिवार में, वो परिवार, उनके पिताजी भी, udiya baba के पिताजी भी जीवित थे, माँ तो नहीं थी लेकिन पिताजी जीवित थे। वो बहुत दुखी हुए कि मेरे बेटे को शंकराचार्य जी ने सन्यासी बना दिया। वो नहीं चाहते थे कि बेटा सन्यासी बने, सन्यास ले, किंतु प्रभु की इच्छा थी इसलिए सन्यास ले लिया और वो देखते रह गए। और उन्हीं के गांव में, उन्हीं के धाम में, उन्हीं के घर के पास सन्यास ले लिया। और वो कुछ नहीं कर पाए, अर्थात जो भवितव्यता है उसमें परिवर्तन नहीं कर पाए राजगुरु होकर भी। बेटा ने सन्यास ले लिया और जिससे सन्यास लिया था वे गुरुदेव श्री शंकराचार्य जी महाराज ये समझ रहे थे कि अब ये राजगुरु वाला कार्य तो नहीं करेगा, गृहस्थ वाला काम नहीं करेगा, उसने शादी भी नहीं की है, और ये सन्यासी होकर यहाँ मठ को संभालेगा, उत्तराधिकारी बनाया अपना। लेकिन उस समय जो परिवार के लोग आए हुए थे और दुख प्रकट कर रहे थे कि महाराज जी आपने क्या कर दिया, हमारे परिवार के लिए ताम्रपत्र पर पुराने ज़माने का लिखा हुआ है पूर्वजों का कि इस परिवार में कोई सन्यास नहीं लेगा। महाराज जी ने समझाया, हम नहीं सन्यास देते इसको तो कहीं दूसरी जगह जाता सन्यास लेने, फिर कभी नहीं मिलता आपको, अभी तो मिलता रहेगा, तुम्हारे ही भले के लिए सन्यास यहाँ दिया इसको।
उन सब के चले जाने के बाद आचार्य चरण भगवान कहे जाते थे शंकराचार्य जी महाराज। ये तो पदवी होती है ना, भगवान तो भगवान एक ही होते भक्त, उन्हीं की सबकी सबके जीवन की लीला उन्हीं की इच्छा अनुसार चलती है। तो आचार्य चरण अर्थात शंकराचार्य जी को आदर दिया जाता है। जो मूल शंकराचार्य हुए, प्रथम आप कह सकते हैं आद्य शंकराचार्य, वो शिव जी के अंश अवतार थे, इसलिए उनको भगवान कहा जाता था और उसी परंपरा से आज भी लोग कहते हैं। किंतु महाराज अब देखो भगवान की किन कितना चलती है सबके ऊपर। अब मैं आपको अब ये सुनाने जा रहा हूँ। जो udiya baba के गुरुदेव थे उन्होंने कहा कि तुम भगवान शंकराचार्य कृत प्रस्थानत्रय और प्रकरण ग्रंथों का अध्ययन करो, दर्शन शास्त्रों में पारंगत हो जाओ, इस आचार्य पीठ को पूर्णतया तुम्हें ही संभालना होगा। भावी शंकराचार्य समझ करके मठ में भी आपके प्रति लोगों को व्यवहार बहुत उदार सत्कार के साथ होने लगा। तो सब udiya baba को शंकराचार्य ही मानने लगे, जबकि अभी शंकराचार्य बनाए नहीं गए थे। तब गुरुदेव को प्रणाम करके एकांत में जाकर के स्वस्थ चित्त से विचार करने लगे। अरे udiya baba का स्वभाव था एकांत में विचार करना। अब बैठ करके एकांत में विचार करने लगे तो चित्त असमंजस में पड़ गया। एक ओर तो वैभव प्रतिष्ठा शंकराचार्य वाला पद और विषयादि से महाराज उत्कट वैराग्य था udiya baba का, और वहां तो बहुत ज्यादा वैभव शंकराचार्य मठ का। दूसरी ओर गुरुदेव की आज्ञा, वैभव भी है और गुरुदेव की आज्ञा भी है। लेकिन अब खुद विचार कर रहे udiya baba कि मेरे लिए क्या उपयुक्त होगा। अंत में निश्चय किया कि जो त्याग हमको ले जाएगा भगवत धाम या मोक्ष, उस पर हमें विचार करना है।
महाराज जी ने सोचा, त्याग का धनी, सच्चा सत त्याग का अन्वेषी, सत्य समुद्र में छलांग मारने वाला साहसी वैराग्य वीर होगा। वो प्रवृत्ति संबंधी आज्ञा पालन करने में प्रवृत्त नहीं हो सकता, प्रलोभनों का शिकार नहीं हो सकता। और ये आचार्य सिंहासन शंकराचार्य जी का पद गद्दी, ये तो महाराज आचार्य गद्दी है, एक राजा की तरह से। यहाँ पूजा प्रतिष्ठा की पराकाष्ठा है। सब यहाँ पूजा करेंगे, धन चढ़ाएंगे, कीर्ति प्रदान करेंगे। देखने में तो सम्राट का जीवन है, किंतु कांटों का ताज है, क्योंकि झूठा अभिमान बढ़ता जाएगा कि हम बहुत बड़े शंकराचार्य हैं। झूठे अभिमान का जनक और पोषक होगा ये जीवन मेरा। यही नहीं, यहाँ संन्यास लेने पर भी घर का संबंध नहीं छूटेगा। घर के लोग आते रहेंगे, उनसे हम मिलते रहेंगे। एक तो घर की आसक्ति बढ़ सकती है, दूसरे यहाँ की पदवी जो है उससे वैभव का अभिमान बढ़ सकता है, और जो त्याग हम चाहते हैं उसके विपरीत जीवन जाएगा मेरा। और कहने को सन्यासी होंगे, घर के रिश्तेदारी सब बनी रहेगी। महाराज जी ने विचार किया, यहाँ रहने से अहंता ममता सब सिर उठाएंगी, मेरे ऊपर शासन करेंगी, चिंता सर्पिणी घर बना लेगी, क्योंकि आश्रम को चलाने के लिए धन चाहिए। यदि धन कम पड़ेगा तो फिर उसको इकट्ठा करने के लिए सोचना पड़ेगा। तो चिंता सर्पिणी डसती रहेगी, डसती रहेगी। महाराज जी बहुत विचारवान थे। उन्होंने सोचा कि इस नवजात सुकोमल संन्यास जीवन को मोह ममता रूपी बकरियां चर जाएंगी, क्योंकि मोह ममता बढ़ेगी यहाँ रहने पर, और आगे की आशा लता भी यहीं मर जाएगी। अतः इस माया मोह को तथा मीठे आपात रमणीय प्रलोभन को मटिया मेट करने का एकमात्र उपाय है इस स्थान का पूर्ण रूपेण त्याग।
महाराज इतना विचारवान थे udiya baba कि उन्होंने इसमें माया का भी प्रभाव देखा और कहा, अरे माया ठगनी, मैं जानता हूँ तेरे कुटिल कटाक्ष, तेरी आंखों में विष है, तेरी दृष्टि पड़ी कि जन्म जन्मांतर के लिए मृत्यु पाश तैयार हुआ, तो दृष्टिपात करने योग्य नहीं है, तीसरे नेत्र से भस्म कर देने योग्य है। और फिर बोलने लगे अपने आप में, अरे कामना, मैं तेरी जड़ को जानता हूँ, संकल्प से ही तो तू उत्पन्न होती है। कामम जानासि ते मूलम संकल्पात किल जायसे। इस प्रकार से महाराज वैराग्य चक्र से काम का मूल उच्छेदन कर दिया, मूल का ही उच्छेदन कर दिया। और जैसे शिव जी का अस्त्र है पाशुपतास्त्र, जैसे उसी से मनमोहक प्रलोभनों का सिर काट दिया। बहुत प्रलोभन थे कि जगन्नाथपुरी का शंकराचार्य बनने जा रहा हूं मैं, अब वैसे भी राजगुरु का बेटा हूं, राजगुरु का बेटा तो जन्म से था, अब शंकराचार्य बनने जा रहा हूं जगन्नाथपुरी का। ये सारा प्रलोभन जो था मनमोहक, उसको महाराज जी ने अपने विचार से काट दिया और मोह पाश को छिन्न भिन्न कर दिया। घर और गोवर्धन मठ, जो शंकराचार्य का मठ वहाँ का गोवर्धन मठ कहा जाता है, उसके वैभव को सर्वदा के लिए त्यागने का निश्चय कर लिया और वास्तविक संन्यास की सरस माधुरी का पान करके संन्यास सौंदर्य लहरी के सारभूता आनंद लहरी हो जाने का संकल्प कर लिया। और महाराज अब श्री udiya baba के चित्त के आकाश में ज्ञान विज्ञान की रसधारा उमड़ने लगी। मन से बिल्कुल हट गया कि मैं राज, राजगुरु का बेटा यहाँ कहलाऊंगा और जगन्नाथपुरी के इस मठ का शंकराचार्य मठ का शंकराचार्य कहलाऊंगा। एकदम वैराग्य हुआ महाराज जी को। और परिचित देश को चांडाल की वाटिका के समान त्याग देना चाहिए। मठ में दो महीना केवल रह करके गुरुदेव से काशी जाने की आज्ञा लेकर के उन्हें प्रणाम करके चल दिए।
जिस प्रकार बाल सूर्य उदयाचल से गेरुआ परिधान धारण करके निकलते हैं, उसी प्रकार ये नवीन संन्यासी स्वतंत्रता के चमचमाते हुए प्रकाश में जाज्वल्यमान हो त्यागाग्नि की उष्ण रश्मियों को दसों दिशाओं में बिखेरते हुए वहां से चल पड़े महाराज। अब आप सोच लो, विचारवान लोग, त्यागी संन्यासी और भक्त लोग, कितनी सुख सुविधाएं वहां भरपूर थी। राजगुरु के पुत्र वाला सम्मान था और जगन्नाथपुरी के शंकराचार्य मठ का शंकराचार्य पद मिल रहा था, बहुत सम्मान था। राजा भी सेवा करते थे वहाँ, लेकिन सब मन से त्याग दिया। विचार किया कि ये बंधन है, माया ठगनी हमको ठगने जा रही है। और वहाँ से चलने पर महाराज जब गुरुदेव को प्रणाम किया कि मैं काशी जाने के लिए गुरुदेव आज्ञा चाहता हूँ, तो आप कैसे कह दें कि नहीं काशी के दर्शन नहीं कर दो? बोले ठीक है, जाओ दर्शन करो। और वहाँ से चलने पर सबसे पहले दंड कमंडल को, जो धर्म ध्वजा होकर के जन जन्म कर्म और संन्यास के अभिमान को पुष्ट करते हैं। अब महाराज जी को संन्यास का अभिमान दिख रहा था। वो महाराज जी ने उस दंड कमंडल को समुद्र की भेंट कर दिया, अर्थात समुद्र देव को अर्पित कर दिया, समुद्र में डाल दिया दंड कमंडल। संन्यास तो एन त्यजसी तत्यज, जिस त्याग के अभिमान के द्वारा सब कुछ त्यागा है उसे भी त्याग दो। शास्त्र वचन पर महाराज जी की दृष्टि गई कि जिस त्याग के अभिमान के द्वारा सब कुछ त्यागा है उसे भी त्याग दो। संन्यास त्याग का स्वरूप है और उसका चिन्ह है दंड कमंडल। उस दंड कमंडल को भी महाराज जी ने समुद्र में विसर्जित कर दिया। महाराज जी ने जो आदर्श बनाया है भक्तों, उच्च कोटि के सच्चे संन्यासी का, बड़ा दुर्लभ है, बहुत दुर्लभ है। महाराज जी ने तो जो सिद्धांत है कि जिस त्याग के अभिमान के द्वारा सब कुछ त्यागा है उसे भी त्याग दो। ये न त्यजस तत् त्यज, इसके स्वरूप सर्व त्याग की शैली, शील और जीवन बना लिया। सर्व त्याग की शैली, शील और जीवन धारण करके महाराज जी ने दंड कमंडल ही समुद्र में फेंक दिया। लो प्रभु आपके चरणों में अर्पण है। समुद्र को ही भगवान का स्वरूप मानकर उनके चरणों में डाल दिया। अब सर्वस्व त्यागी हो गए। जब सभी त्याग कर दिया तो इनको भी क्या रखना। इसलिए कुल महाराज उतने दिन, लगभग दो महीने जो गुरुदेव के चरणों में रहे, मठ में दो महीने केवल रहे। दो महीने तक संन्यास का जो चिन्ह था दंड कमंडल महाराज जी का, वो रखे रहे। और वहाँ से जब काशी का दर्शन करके आज्ञा प्राप्त करके चले हैं, दर्शन करने की आज्ञा प्राप्त कर कि काशी जा रहे हैं दर्शन करने के लिए, गुरुदेव आदेश दीजिए, आशीर्वाद दीजिए। और गुरुदेव का आदेश आशीर्वाद प्राप्त करके जब चले हैं तो समुद्र में विसर्जन कर, अर्थात कुल दो महीने ही दंड रखा था जो सन्यासी का चिन्ह होता। और मन में सोचा कि जब त्याग का ही जीवन है तो इनको क्यों रखूं, ये तो हमारे अहंकार के सूचक हैं कि हम बहुत बड़े शंकराचार्य पद को प्राप्त करने वाले सन्यासी हैं। तो जो पहचान थी वो उसका भी त्याग कर दिया। मन में सोचा जब सभी त्याग दिया तो इनको भी क्या रखना। इस दृष्टि से जो शेष कर्म चिन्ह थे उन्हें भी समाप्त कर दिया कि हम सन्यासी हैं, हम दंडी हैं, हम शंकराचार्य जी महाराज का पद पाने वाले हैं, ये सब समाप्त। अब अपने जीवन मंदिर में अपने हृदय को जो प्रिय सिद्धांत और शैली थी उसी को धारण किया। जो ज्ञाननिष्ठ विरक्त हो अथवा भगवान कहते मेरा निष्काम भक्त हो, वो चिन्हों के सहित सब आश्रमों को त्याग कर शास्त्र विधि के अधीन न रहकर स्वतंत्र विचरे।
ये भगवान की आज्ञा है, सामान्य मनुष्य के लिए नहीं है भक्तों। ये बहुत उच्च कोटि के ज्ञाननिष्ठ संन्यासी की बात है। ज्ञाननिष्ठ हो, विरक्त हो अथवा निष्काम भक्त हो, तो वो चिन्हों के सहित सब आश्रमों को त्याग कर शास्त्र विधि के अधीन न रहकर स्वतंत्र विचरे। बिल्कुल वही स्वीकार कर लिया श्री udiya baba ने। भक्तों, यहाँ पर महाराज जी के आचरण से ऐसा लगता है, udiya baba के आचरण से, कि भगवान की आज्ञा सर्वोपरि। गुरुदेव की आज्ञा लेकर के ही निकले थे, ऐसा नहीं कि गुरु आज्ञा का उल्लंघन किया था, गुरुदेव की आज्ञा लेकर ही निकले थे। लेकिन जो भगवान ने कहा है ना, ज्ञान निष्ठो विरक्तो वा मद्भक्तो अनपेक्षकः सलिंगान आश्रमांस त्यक्त्वा चरेद विधि गोचरः। अर्थात जो ज्ञाननिष्ठ विरक्त हो अथवा मेरा निष्काम भक्त हो, वो चिन्हों के सहित सब आश्रमों को त्याग कर शास्त्र विधि के अधीन न रहकर स्वतंत्र विचरे। महाराज बिल्कुल पूर्ण त्यागी, सर्वस्व त्यागी हो करके महाराज जी चल पड़े हैं जगन्नाथपुरी से। अब महाराज जी के पास कोई बर्तन तक नहीं था, ये समझ लीजिए आप। शरीर पर जो कपड़ा था उसके अलावा कोई कपड़ा नहीं था, कोई झोला नहीं, कोई डंडा नहीं, दंड नहीं, कोई कमंडल नहीं। आप ऐसा कह सकते हैं कि उस समय udiya baba सर्वस्व त्यागी होकर जब चले हैं तो केवल उदर पात्री या कर पात्री थे वो। भिक्षा में हाथ में ही लेना पड़ता, कुछ मिलता तो, और पेट में भर जाए जितना उतना ही उनका उदर भी पात्र था। पहले कर पात्र था, फिर उदर पात्र था, इसके अलावा कुछ भी नहीं। रुपए पैसे तो लेते ही नहीं थे, न भोजन का सामान इकट्ठा करना, न सामान कोई कैसा भी सामान नहीं रखना, कपड़ा बर्तन ओढ़ना बिछाना कुछ भी नहीं। और पुरी से महाराज जी रानीगंज पहुंचे हैं, पैदल ही चलना था उनको। वहां महाराज जी ने अपने साधन क्रम का निश्चय किया। बड़ा अद्भुत होता है सत्याग भक्तों, जो त्याग में जीवन को जिया हो उसके समझ में आएगा, नहीं तो नहीं समझ में आएगा।
मन तो बहुत प्रसन्न होता है, इसमें कोई संदेह नहीं कि आज हम सबसे मुक्त हो गए, लेकिन है कठिन। यदि सूक्ष्म दृष्टि से देखा जाए तो महाराज जी स्वयं ही अपने गुरु और जीवन निर्माता रहे। दीक्षा तो ली थी, संन्यास की दीक्षा ली थी, गुरु के पास दो महीने भी रहे थे, लेकिन अब आगे का जीवन जो था, अब आप, अब आगे का जीवन उनका स्वयं गुरु का ही था और जीवन निर्माता भी स्वयं ही थे। आश्रय भगवान का आप मान सकते हैं और किसी का नहीं। गुरुदेव का आशीर्वाद तो था, ऐसा नहीं कि गुरु के आशीर्वाद से विहीन थे, आशीर्वाद लेकर ही चले थे वहाँ से, आज्ञा लेकर ही चले थे। महान जीवन में आत्मकृपा का ही जीवन मुख्य था उनका। और जब से श्री रामेश्वरम धाम में महाराज शंकरा भगवान शंकर का दर्शन किया, रामेश्वरम धाम में भगवान शिव का दर्शन किया, तब से उस रूप में ऐसा आकर्षण हुआ कि महाराज जी ने बस रामेश्वर भगवान का ध्यान करने का निश्चय कर लिया। रामेश्वरम धाम में भगवान श्री रामेश्वर अर्थात रामेश्वर भगवान जो मंदिर में विराजमान हैं, प्रभु राम जी के द्वारा विराजमान, उनका दर्शन करके मन मुग्ध हो गया। ऐसा आकर्षण हुआ कि बस भगवान रामेश्वर का ही ध्यान करने लगे। पंचाक्षर मंत्र जप करते हुए पशुपति भगवान शंकर का निरंतर चिंतन करना, ये कार्यक्रम हो गया। और शंकर जी में सीमित भाव नहीं था। महाराज जी के शिव सर्वानंद शिरोग्रीव सर्वभूत गुहाशय और सर्वव्यापी थे, इसलिए शिवार्चन की पद्धति थी। महाराज जी ज्ञानी पुरुष थे। भगवान शिव की भक्ति मोक्ष और विद्या प्रदान करने वाली। विद्या का मतलब आप कोई भाषा पढ़ाई लिखाई की बात मत समझना, विद्या मतलब ज्ञान प्रदान करने वाली।
शिव जी की भक्ति मोक्ष देती है, ज्ञान देती है, विद्या जो बंधन से मुक्ति दे वो विद्या। इसलिए शीघ्र ही लक्ष्य की प्राप्ति होती है। माँ शक्ति तो पहले ही महाराज जी के जीवन में अवतरित हो चुकी थी, मैं आपको पहले सुना चुका हूँ। और शिवोपासना से मानो सोने में सुगंध हो गई। पहले जगदम्बा की भक्ति की थी जब आसाम में थे, और जगदम्बा मैया के दर्शन भी प्राप्त किए थे। अब शिव जी की उपासना की है रामेश्वरम में, तो महाराज शिवोपासना में जैसे सोने की सुगंध, पहले शक्ति माता का दर्शन हुआ, अब ये अर्धनारीश्वर इस जीवन नैया का कैसे संचालन करेंगे, ये बड़ा अद्भुत है। सर्वस्व त्यागी का स्वरूप था महाराज जी का। भक्तों, आप कितना ही सब कुछ त्याग करके चलें, भले भी कोई सामान अब न हो, कोई परिचित न हो, लेकिन चलना तो संसार में ही पड़ेगा। तो संसार में कोई ना कोई तो मिलेगा कहीं ना कहीं। और अब तो शिव जी के भी भक्त हो गए थे, जगदम्बा के भक्त पहले ही थे। जितने इष्ट अथवा अनिष्ट विषय हैं उन सब की अपने इष्ट परमात्मा स्वरूप से ही भावना करना और चित्त में राग द्वेष न होना, यही शिव जी का पूजन है। ये व्यापक पूजन है, ये सार पूजन, पूजन का सार है भक्त। और महाराज जी चले हैं जब, तो रानीगंज में एक सौम्य शांत और विवेकी ब्रह्मचारी मिले। उन दिनों विचार था महाराज जी का कि सबकी सुनना और अपनी किसी से न कहना, क्योंकि भगवान ने कान दो दिए, इसलिए मुख एक दिया है तो मुख जितना बोलना उससे दुगना सुनो, कम से कम बोलो, सुने बहुत बोले कम। ऐसा जीवन महाराज जी ने बनाया था। अब जो मिलते हैं ब्रह्मचारी जी, उनकी वार्ता महाराज जी से होती है, मैं कल आपको बताऊंगा। और अब आज महाराज जी को प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे।